जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे इस चैनल NEXTAIM में आपका स्वागत है। देखिए, Uttarakhand subordinated service selection commission, जिसको उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग कहा जाता है, अगर इसके ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो ऑफिशियल वेबसाइट है triple W triple S C dot U K dot G O V dot in पर जाकर आप ऑफिशियली पूरा पी डी एफ देख सकते हैं। आज के इस वीडियो के अंतर्गत मैं बात करने वाला हूं इन्फॉर्मेशन बेस में उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा उत्तराखंड बेस के अंतर्गत पर समूह ग के अंतर्गत पर नोटिफिकेशन यहां पर अपडेट किया गया है। किसके लिए नोटिफिकेशन अपडेट है पूरा इस वीडियो के अंतर्गत में हम कम समय के अंतर्गत में जानेंगे। इससे पहले हम आगे बढ़ें, यदि आपके द्वारा हमारे इस चैनल NEXTAIM को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, ताकि जो भी कंटेंट जो भी इंफॉर्मेशन हमारे द्वारा आपके लिए प्रोवाइड किया जाता है तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास समय पर उपलब्ध हो जाएगा। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग थानो हो गया रोड नियर निकट अगर बात करें तो महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉलेज रायपुर देहरादून के अंतर्गत में Uttarakhand subordinated service selection commission का हेडक्वार्टर है। ध्यान रखना two four eight double zero eight इसका क्या है, पोस्ट इंडेक्स नंबर है। ऑफिशियल ईमेल आप देख लीजिएगा। नोटिफिकेशन अपडेट किया गया था फाइव दिसंबर 2023 को। देखिए नोटिफिकेशन की बात करें तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा समूह ग के अंतर्गत विभिन्न विभागों के इंटरमीडिएट स्तरीय अर्हता के लिए रिक्त पदों पर चयन हेतु विज्ञापन यहाँ पर अपडेट किया गया है। विज्ञापन प्रकाशन की तिथि की बात करें तो फाइव दिसंबर 2023 को नोटिफिकेशन यहाँ पर अपडेट किया गया है। ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि की बात करेंगे तो 11 दिसंबर 2023 को इसका ऑनलाइन आवेदन नोटिफिकेशन अपडेट किया गया है। 11 दिसंबर से आप फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे। ऑनलाइन आवेदन पत्र की जो अंतिम तिथि है आप 31 दिसंबर 2023 तक फॉर्म भर सकते हैं। 20 डेज का टाइम आपको इस फॉर्म को भरने के लिए दिया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र में संशोधित करने की तिथि अवधि की बात करें तो 4 जनवरी से लेकर 8 जनवरी तक, फोर्थ जनवरी से लेकर एट्थ जनवरी 2024 तक आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं। कोई मिस्टेक हो जाता है तो पोर्टल ऑन कर दिया जाएगा। लिखित परीक्षा की अनुमानित तिथि की बात करें तो थर्टी फर्स्ट जनवरी 2024 को इसका अनुमानित है, कोई फिक्स्ड डेट नहीं है, इसमें चेंज भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, इसमें अभी क्लियरली नहीं कह सकते क्योंकि उत्तराखंड सबऑर्डिनेटेड सर्विस सिलेक्शन एग्जामों में डेट और एग्जामिनेशन एग्जाम संबंधी बहुत सारे इश्यू होते हैं और उसमें से अपडेट होते रहता है। अगर कोई अपडेट हो जाता है तो हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन अपडेट है, लेकिन अब ट्वेल्थ बेस के अंतर्गत पे किसके लिए नोटिफिकेशन यहाँ पर अपडेट है ये देख लेते हैं। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा समूह ग के अंतर्गत परिवहन आयुक्त संगठन में परिवहन आरक्षी के 118 रिक्त पदों, कार्यालय आबकारी आयुक्त में आबकारी सिपाही के 100 रिक्त पदों, कार्यालय आबकारी आयुक्त में उप आबकारी निरीक्षक के 14 रिक्त पदों, गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय पंतनगर में हॉर्टिकल्चर मैनेजर ग्रेड थर्ड के लिए रिक्त 2 पदों तथा महिला कल्याण विभाग गृह माता हाउस कीपिंग के लिए रिक्त 2 पदों, टोटल 236 पोस्टों के लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन अपडेट किया गया है।
इच्छुक अभ्यर्थी आयोग की website triple W triple S C dot U K dot G O V dot in पर दिनांक इकतीस दिसंबर 2023 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अभ्यर्थियों के चयन हेतु आयोग द्वारा वस्तुनिष्ठ प्रकार का ऑफलाइन अथवा ऑनलाइन मोड में प्रतियोगी परीक्षा आयोजित कराई जाएगी। या तो ऑनलाइन या ऑफलाइन, वैसे ऑफलाइन आपका एग्जाम होगा, इस पर आपको इतना कोई कंफ्यूजन नहीं होना है। और, और, और देख लेते हैं, सबसे पहले बात करेंगे परिवहन परिवहन आरक्षी के लिए टोटल 118 पोस्टों के लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन अपडेट है। परिवहन आरक्षी हो गया, परिवहन आयुक्त संगठन हो गया, schedule caste, schedule tribe, OBC, EWS और उसके बाद में जनरल, जिसमें टोटल पोस्टों की बात करेंगे तो शेड्यूल कास्ट के अंतर्गत पर 27 पोस्ट हैं, जिसके अंतर्गत पर uttarakhand वोमेन के लिए 9 पोस्ट हैं और उसके बाद में एक्स सर्विसमैन के लिए 2 पोस्ट है और ऑर्फन अनाथ के लिए एक पोस्ट यहाँ पर रिजर्व है। फिर उसके बाद में शेड्यूल ट्राइब के लिए 4 पोस्ट है, जिसके अंतर्गत पे एक पोस्ट uttarakhand वोमेन के लिए हो गया, 30% रिजर्वेशन दिया जाता है और पोस्ट यहाँ पर रिजर्व नहीं है। अदर बैकवर्ड क्लास ओबीसी के अंतर्गत 20 पोस्ट है, जिसके अंतर्गत uttarakhand महिला के लिए, फीमेल के लिए 6 पोस्ट रिजर्व और uttarakhand स्वतंत्रता संग्राम, जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के आश्रितों के लिए एक पोस्ट रिजर्व है और एक्स सर्विसमैन के लिए एक पोस्ट रिजर्व हो गया और ऑर्फेन के लिए भी एक पोस्ट यहाँ पर रिजर्व हो जाता है। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन ईडब्ल्यूएस के लिए 11 पोस्ट है टोटल, जिसमें से 3 पोस्ट है फीमेल के लिए रिजर्व है और नहीं इसमें, और जनरल के लिए 56 पोस्ट है, जिनमें से सेवनटीन सत्रह पोस्ट है फीमेल के लिए रिजर्व हो गया। uttarakhand स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के आश्रितों के लिए एक पोस्ट रिजर्व है, एक्स सर्विसमैन भूतपूर्व सैनिक के लिए 3 पोस्ट है और ऑर्फेन के लिए 3 पोस्ट यहाँ पर रिजर्व हो गया। जिसमें टोटल अगर वैकेंसी की बात करें तो इसके अंतर्गत पे कितनी वैकेंसी है, परिवहन आरक्षी के अंतर्गत पे 118 पोस्ट है, फीमेल के लिए uttarakhand फीमेल के लिए 36 पोस्ट है, uttarakhand के स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के आश्रितों के लिए 2 पोस्ट रिजर्व, एक्स सर्विसमैन के लिए 6 पोस्ट है और ऑर्फेन के लिए 5 पोस्ट और दिव्यांग बेस के अंतर्गत पे सारी कैटेगरी में 5 पोस्ट यहाँ पर रिजर्व हो गया। ठीक है, एज लिमिट की बात करेंगे तो 18 से लेकर 30 साल यहाँ पर एज मांगा गया है। और इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश अथवा uttarakhand शिक्षा एवं परीक्षा परिषद की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण आप होने चाहिए, ट्वेल्थ पास होने चाहिए, इंपॉर्टेंट रूप से क्वालिफिकेशन या ट्वेल्थ इक्विवेलेंट एक कहते हैं ना उसके समकक्ष वो आप पास होने चाहिए और मान्यता प्राप्त कोई कोचिंग मतलब उससे कॉलेज से या स्कूल से जो भी है। अधिमान्य अर्हता की बात करें, अन्य बातें समान होने पर आपको वरीयता दी जाएगी यदि आपने प्रादेशिक सेना में 2 वर्ष का जॉब किया, यदि आपके पास में एनसीसी का भी प्रमाण पत्र है। इसमें थोड़ा सा फिजिकल की माप कही गई है। सामान्य अनुसूचित जाति पिछड़ी जाति के लिए, जनरल कैटेगरी के लिए शेड्यूल कास्ट बेस के अंतर्गत पे और उसके बाद में अदर बैकवर्ड क्लास के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, 165 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए और शेड्यूल ट्राइब के लिए अनुसूचित जनजाति के लिए 160 सेंटीमीटर हाइट और महिला अभ्यर्थियों के लिए 155 सेंटीमीटर यहाँ पर हाइट होनी चाहिए। पुरुष अभ्यर्थियों के लिए सीने की माप 78 और फुलाने के बाद में 5 प्लस होना चाहिए, 83 इसका माप होना चाहिए। शारीरिक दक्षता की बात करें तो जैसे दौड़ होगा तो पुरुष एवं महिला अभ्यर्थियों के लिए दौड़ की बात कही गई है तो पुरुष के लिए 1500 मीटर 6 मिनट के अंतर्गत और महिला को 400 मीटर 1 मिनट 35 सेकंड के अंतर्गत पर पार करना होगा। और दूसरा है पुरुष अभ्यर्थियों के लिए चिनअप, महिला अभ्यर्थियों हेतु रस्सी कूद।
पुरुष को इसके अंतर्गत पे चिनअप होगा और फीमेल को यहाँ पर रस्सी कूद होगी। पुरुष के लिए छह बार चिनअप और महिलाओं के लिए एक मिनट में पचपन बार रस्सी कूद करनी है। एक मिनट में फीमेल को पचपन बार रस्सी कूद करना है और पुरुषों के लिए छह बार चिनअप करनी है। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है। एक मिनट का शायद टाइम होगा इसमें, एक मिनट का ही टाइम होगा, ठीक है। ये चीज़ भी आप देख लीजिएगा। एटसेट्रा बेस है, जैसे नोट वोट कहा गया है कि परिवहन आरक्षी के पदों हेतु शारीरिक मापजोख एवं दक्षता परीक्षा निर्धारित मानकों के अनुसार की जाएगी, जो न्यूनतम अहर्तकारी प्रकृति की होगी। दिव्यांग संबंधी जो चीज़ है, दिव्यांग की प्रचलित श्रेणियों से संबंधित प्रयुक्त संक्षिप्तियों का विवरण परिशिष्ट संख्या सेकंड छह में दिया गया है। इसका आगे दिया गया है, जैसे आबकारी सिपाही के लिए सौ पोस्ट है, जैसे शेड्यूल कास्ट के अंतर्गत पे चार पोस्टें हैं और कोई रिजर्व नहीं है। शेड्यूल ट्राइब के अंतर्गत पे थ्री पोस्टें होगी, अदर बैकवर्ड क्लास के अंतर्गत पे एक पोस्ट है और uttarakhand फीमेल के लिए एक सीट रिजर्व है। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के अंतर्गत पे ट्वेंटी सीट है, जिसके अंदर सिक्स पोस्ट है फीमेल के लिए रिजर्व, वन पोस्ट है एक्स सर्विसमैन के लिए, वन पोस्ट ऑर्फन के लिए यहाँ पर रिजर्व हो जाता है। जनरल कैटेगरी के लिए सेवेंटी टू पोस्ट है, जिनमें इलेवन सीट है फीमेल के लिए, एक सीट uttarakhand स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के आश्रितों के लिए और तीन पोस्ट है एक्स सर्विसमैन के लिए और तीन पोस्ट है यहाँ ऑर्फन के लिए यहाँ पर रिजर्व हो जाता है। टोटल हंड्रेड पोस्ट है, जिसके अंतर्गत तो uttarakhand फीमेल के लिए अठारह पोस्ट है और इसके अंतर्गत स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के आश्रितों के लिए एक पोस्ट और एक्स सर्विसमैन के लिए चार पोस्ट है और ऑर्फेन के लिए चार पोस्ट यहाँ पर रिजर्व हो जाती है। और उसी के अंतर्गत की बात करेंगे तो आयु सीमा की बात करेंगे तो अठारह से लेकर पैंतीस साल यहाँ पर एज लिया जाएगा, आपका एज इसके बीच में होनी चाहिए। और इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन की बात करें तो uttarakhand माध्यमिक शिक्षा परिषद से इंटरमीडिएट परीक्षा अथवा उसके समकक्ष सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण होना आपको आवश्यक है। आपको वरीयता दी जाएगी यदि आपने प्रादेशिक सेना में दो वर्ष का जॉब किया है, यदि एनसीसी बीएससी प्रमाण पत्र आपके पास में। पर्वतीय क्षेत्र सीने की माप की बात कही गई, पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर सामान्य और पिछड़े तथा अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए बिना फुलाए अठहत्तर पॉइंट आठ सेंटीमीटर और फुलाने के बाद में तिरासी पॉइंट पाँच आठ सेंटीमीटर आपकी फुलाने का चेस्ट की माप होनी चाहिए। पर्वतीय क्षेत्र और अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए बिना फुलाए चेस्ट की माप 76.3 सेंटीमीटर और उसके बाद में फुलाने के बाद में 81.3 सेंटीमीटर आपको होनी चाहिए। हाइट की बात करेंगे तो पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर सामान्य पिछड़ी तथा अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर हाइट की बात करेंगे तो एक सौ सड़सठ दशमलव छह सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए हाइट की माप कही गई एक सौ बासठ दशमलव छह सेंटीमीटर होना चाहिए। uttarakhand के अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए हाइट की बात माप कही बात कही जाएगी एक सौ साठ सेंटीमीटर। और हाइट यहाँ पे फीमेल की बात कही गई है uttarakhand फीमेल बेस के अंतर्गत पे और पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर सामान्य पिछड़ी तथा अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पे कितनी गई है हाइट 152 सेंटीमीटर इसमें बात कही गई है। और पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर हाइट की बात कही गई एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर, 147 सेंटीमीटर और uttarakhand शेड्यूल ट्राइब बेस के अंतर्गत पे 147 यहाँ पर सेंटीमीटर इसकी हाइट कही गई है। और अगर इसी के अंतर्गत पे वेट की बात कही गई है, शारीरिक वजन केवल महिला अभ्यर्थियों के लिए, केवल फीमेल कैंडिडेट के लिए 45 यहाँ पर वेट होनी चाहिए, ठीक है। ये चीज़ पे आपको ध्यान में रखना इंपॉर्टेंट। जैसे फिजिकल टेस्ट इसके अंतर्गत होना है तो जैसे यहाँ पर दौड़ है, रेस की बात कही गई है, दौड़ कुल है 4.8 किलोमीटर।
थ्री मील का बेस एवरेज यहाँ पर लिया जा रहा है। समय की बात करेंगे थर्टी मिनट के अंतर्गत पर अगर आप इस रेस को कंप्लीटली पूरा करते हैं मेल कैंडिडेट के लिए तो इसके अंदर में ट्वेल्व मार्क्स आपको दिए जाने हैं। ट्वेंटी सेवन मिनट पर अगर आप इस दौड़ को पूरा करते हैं तो 15 मार्क्स आपको दिया जाता है और 24 मिनट पे तो 18 मार्क्स 18 मार्क्स इसके अंदर इंक्लूड किया गया। अगर 21 मिनट पर आप कंप्लीट करते हैं तो 20 मार्क्स इसके अंतर्गत पर आपको दिया जाता है। और इसी के अंतर्गत पर अगर बात करेंगे तो लंबी कूद जो है मेल के लिए, अगर आप इसको 15 फीट पार करते हैं तो 12 मार्क्स और 17 फीट पार करते हैं तो 16 16 मार्क्स और उसके बाद में 18 फीट अगर पार करते पार करते हैं तो आपको 20 मार्क्स इसके अंतर्गत पर भी दिए जाएंगे। और उसके बाद में क्रिकेट बॉल थ्रो है जिसके अंदर में दूरी डिस्टेंस लिया गया है मीटर के बेस के अंतर्गत पे। अगर आप 61 मीटर फेंकते हैं, ठीक है ना, बॉल को फेंकना होगा 61 मीटर के अंतर्गत पे, जिसमें आपको 12 मार्क्स दिए जाने हैं। 63 मीटर अगर पार करते हैं तो आपको 16 मार्क्स दिया जाता है और 65 बेस के अंतर्गत पे दिया जाता है तो 20 मार्क्स आपको इसके अंतर्गत पे इंक्लूड किया जाता है। वही फीमेल कैंडिडेट के लिए, महिला अभ्यर्थियों के लिए दौड़ कुल है 200 मीटर बेस के अंतर्गत पे, जिसमें टाइमिंग दिया गया है 52 सेकंड के अंतर्गत पर अगर पार किया जाता है फीमेल के द्वारा तो 12 मार्क्स इसके अंतर्गत पर आपको दिए जाएंगे। और 50 सेकंड बेस में अगर पार किया जाता है तो 15 मार्क्स और 48 सेकंड में पार करना है तो 18 मार्क्स और 40 सेकंड पार करनी है तो 20 मार्क्स। और उसके बाद में लंबी कूद की बात की गई है, फीट पे लिया जाना है। अगर 8 फीट अगर फीमेल कूदती है तो उसको 12 मार्क्स और 9.5 फीट कूदा जाता है तो 16 मार्क्स और 10 फीट कूदा जाता है तो 12 20 मार्क्स इसके अंतर्गत पे भी इंक्लूड होना है। और उसके बाद में क्रिकेट बॉल थोड़ा फीमेल कैंडिडेट के लिए इसमें भी मीटर पे लिया जाना है, 12 मीटर की बात करेंगे तो 12 मार्क्स और उसके बाद में अगर 13 मीटर पार किया जाता तो 16 मार्क्स और 14 मीटर पार किया जाता तो 12 मार्क्स इसके अंतर्गत पे दिया जाना। जो फिजिकल टेस्ट है मेल फीमेल के लिए, इस बेस के अंतर्गत तो आप शॉर्टली रूप से समझ गए होंगे। जैसे कि यहाँ पर नोट कहा गया, पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों को शारीरिक अर्हता में छूट हेतु पर्वतीय क्षेत्र का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना अनिवार्य है, जिसे हिल सर्टिफिकेट एटसेट्रा के नाम से भी इसको जाना जाता है। आप देख लीजिएगा इसको, ठीक है। दूसरा नोट भी इंपॉर्टेंट है, आबकारी सिपाही के पदों हेतु शारीरिक माप जोख एवं दक्षता परीक्षा अंक आधारित होगी तथा दक्षता परीक्षा के विभागीय नियमावली के अनुसार थ्री एम मार्क्स इसके अंतर्गत पे इंक्लूड किए जाएंगे। प्रत्येक अंक 20 मार्क्स का होगा। इस प्रकार यह शारीरिक मापजोख एवं दक्षता परीक्षा कुल 60 अंक की होगी और निर्धारित मानकों के अनुसार ही की जाएगी। इसके अंतर्गत पर जो इंक्लूड हो जाता है, ठीक है। देखिए उप आबकारी निरीक्षक बेस के अंतर्गत पे यहाँ पे वैकेंसी है। उप आबकारी निरीक्षक कार्यालय आबकारी आयुक्त हो गया। शेड्यूल कास्ट के लिए थ्री पोस्ट है। शेड्यूल ट्राइब, देखिए शेड्यूल कास्ट के अंतर्गत थ्री पोस्ट है और uttarakhand वोमेन के लिए एक पोस्ट रिजर्व है। शेड्यूल कास्ट के अंतर्गत पे एक पोस्ट है और उसके बाद में अदर बैकवर्ड क्लास के लिए एक पोस्ट हो गया, ईडब्ल्यूएस के लिए एक पोस्ट और जनरल कैटेगरी के लिए आठ पोस्ट है, टोटल फोर्टीन चौदह पोस्ट और uttarakhand वोमेन के लिए एक पोस्ट यहाँ पर रिजर्व हो गया। और आयु सीमा की बात करेंगे, मिनिमम एज लिमिट 21 है, मैक्सिमम 42 है। और इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन की बात कही गई तो आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए या उसके इक्विवेलेंट आपके पास में कोई भी क्वालिफिकेशन होना चाहिए। आपको वरीयता दी जानी है यदि आपने प्रादेशिक सेना में दो वर्ष का जॉब किया, यदि आपके पास में एनसीसी प्रमाण पत्र अगर आपके पास में अवेलेबल हो जाता है। हाइट की बात कही गई है जनरल कैटेगरी और अन्य वर्ग के लिए एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर, one hundred sixty seven point six centimetre height male के लिए, फीमेल के लिए वन हंड्रेड फिफ्टी टू, एक सौ बावन सेंटीमीटर। शेड्यूल कास्ट के लिए यहाँ पर 160 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और फीमेल के लिए एक सेंटीमीटर होना चाहिए। और पर्वतीय क्षेत्र के लिए हाइट हिल सर्टिफिकेट लगेगा एक सौ बासठ साठ सेंटीमीटर और फीमेल के लिए, मेल के लिए कही गई है और फीमेल के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर यहाँ पर हाइट होना चाहिए। चेस्ट की माप देखिए, शेड्यूल कास्ट के लिए यहाँ पर बात कहा गया है और पर्वतीय हिल एरिया की बात कही गई है। सीने की माप 76.3 सेंटीमीटर होना चाहिए, फुलाने के बाद में 5 प्लस हो जाता है 81.3 सेंटीमीटर। जनरल कैटेगरी और अन्य एस्पिरेंटों के लिए, अन्य विद्यार्थियों के लिए जो कहा गया अलग कैटेगरी बेस में जो भी सारे इंक्लूड हो जाते हैं 78.8 सेंटीमीटर बिना फुलाए और फुलाने के बाद में 83.58 सेंटीमीटर होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर कहा गया कि न्यूनतम फुला 5 सेंटीमीटर इंपोर्टेंट रूप से आपका होना चाहिए। केवल महिला अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर अगर बात करेंगे तो वेट 45 केजी आपका वेट होना चाहिए। नोट कहा गया है पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों को शारीरिक अर्हताओं में छूट हेतु पर्वतीय क्षेत्र का प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। पदनाम की बात करेंगे हॉस्टल मैनेजर ग्रेड थर्ड के लिए टोटल दो पोस्टें यहाँ पर दी गई हैं, जिसके अंतर्गत में hostel manager grade third third sorry Govind Ballabh Pant कृषि जो औद्योगिक यहाँ पर प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय पंतनगर के अंतर्गत पर स्थित है। इसमें शेड्यूल कास्ट के लिए एक पोस्ट है और जनरल कैटेगरी के लिए एक वैकेंसी है, टोटल दो पोस्टें हो गया। और इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन की बात करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंपॉर्टेंट एज लिमिट अठारह से लेकर बयालीस साल है और इंटरमीडिएट के साथ में एक वर्ष का छात्रावास रखरखाव का कार्यानुभव या मेस के लेखा के रखरखाव का आपके पास में अनुभव होना चाहिए और वांछनीय कैटरिंग में डिप्लोमा या प्रमाण पत्र आपके पास में होना चाहिए। कैटरिंग संबंधित जो चीज़ होता है तो डिप्लोमा, ये चीज़। और उसके बाद में गृह माता के लिए house keeping female category base के अंतर्गत तो दो पोस्ट हैं, जिसको महिला कल्याण विभाग के अंतर्गत तो, और दोनों पोस्ट जनरल कैटेगरी के लिए हैं। एज लिमिट इक्कीस से लेकर बयालीस साल। इंपॉर्टेंट क्वालिफिकेशन उत्तराखंड माध्यमिक शिक्षा परिषद की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। किसी सरकारी संगठन या किसी प्रतिष्ठित नर्सिंग होम में हाउस कीपिंग के रूप में दो वर्ष का कार्य करने का आपके पास में अनुभव होना चाहिए। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। लिखित परीक्षा के पाठ्यक्रम की बात करें, उपरोक्त पदों के चयन हेतु 100 मार्क्स की वस्तुनिष्ठ objective type with multiple choice question, two hours का दो घंटा 120 मिनट के अंतर्गत पर 100 क्वेश्चन सॉल्व करनी है, जिसमें पद की शैक्षणिक अर्हता से संबंधित प्रश्न होंगे। अभ्यर्थी परीक्षा पाठ्यक्रम हेतु विशिष्ट परिशिष्ट जो फर्स्ट में अवलोकित किया गया, जिसके अंतर्गत पे कहा गया अगर यहाँ पर कट ऑफ बेस क्या रहता है ये चीज़ भी ध्यान में रखना है। सामान्य वो ओबीसी की श्रेणियों के अभ्यर्थियों को 45% मार्क्स तथा शेड्यूल कास्ट तथा शेड्यूल टाइप के लिए thirty percent, thirty five percent marks लेके आना इंपॉर्टेंट है, अन्यथा वे लिखित प्रतियोगी परीक्षा में अनर्ह माने जाएंगे। अगर वैकेंसी बेस के अंतर्गत पर कट ऑफ जनरल और ओबीसी के लिए 45% से नीचे चले जाती है तो उसमें अगर पोस्ट खाली भी रह जाता है तो खाली रह जाएगा, आपको आपका सिलेक्शन नहीं किया जाएगा, सेलेक्ट आप सेलेक्ट नहीं होंगे। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है। शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब में भी वही रहेगा। अगर कट ऑफ बेस के अंतर्गत जितनी वैकेंसियां दी गई हैं अगर उसमें कैंडिडेट 35% से नीचे मार्क्स लेके आते हैं, अगर उससे ऊपर मार्क्स बेस भी नहीं भी रहता है तो आपको आपका सिलेक्शन नहीं किया जाएगा। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है, इसलिए ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। डीपली बात करेंगे वैसे तो आ जाता है कोई शॉर्टली रूप से। और इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं ओ एम आर बेस में आपका एग्जाम होना है, ऑफलाइन वैसे इसका एग्जाम हो जाता है। शॉर्टली रूप से एज लिमिट की बात हमने बात की गई है 21 से लेकर 42 एज लिमिट है। अलग अलग कैटेगरी बेस के अंतर्गत पे कहीं पर अलग अलग एज लिमिट मांगा गया है, मिनिमम 80 और 35 बेस के अंतर्गत पे तो और आवेदन कैसे करना है मैंने पूरा इन्फॉर्मेशन पहले अपने प्रोवाइड कर दिया गया फर्स्ट बेस वाले के अंतर्गत पे। वैसे आप सॉलिड रूप से समझ गए होंगे uttarakhand बेस के अंतर्गत पे जो नोटिफिकेशन यहाँ पर अपडेट किया गया है तो कैसे इसके अंतर्गत पे प्रोसेसिंग करनी है, कैसे इसके अंतर्गत पे क्या चीज़ें हैं और किसके लिए यहाँ पर पूरी वैकेंसी अपडेट है, पूरा वीडियो इस वीडियो के अंतर्गत तो हमने सॉलिड रूप से आपके लिए प्रोवाइड कर दिया गया। उम्मीद करूंगा दोस्तों Uttarakhand subordinated service selection commission के द्वारा 5 दिसंबर 2023 को जो नोटिफिकेशन अपडेट किया गया आबकारी डिपार्टमेंट के अंतर्गत पे, परिवहन आरक्षी बेस के अंतर्गत पे, उप आरक्षी निरीक्षक बेस के अंतर्गत पे, हॉस्टल मैनेजर बेस के अंतर्गत पे 236 पोस्टों के लिए जो भी नोटिफिकेशन है और कैसे आपको फॉर्म भरनी है, पूरा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंतर्गत पे प्रोवाइड कर दिया गया। नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत मैं इसका सिलेबस आपको सॉलिड रूप से कम समय के अंतर्गत पे प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। उम्मीद करूंगा दोस्तों आज का वीडियो इन्फॉर्मेशन आप सॉलिड रूप से समझ गए होंगे। आज का इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छा लगता है लाइक कीजिए, कमेंट कीजिएगा और हमारे चैनल nextaim को सब्सक्राइब कीजिए। वापस हम नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत आपसे मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।